नमस्कार स्टूडेंट, मैं RP Singh, मेरे चैनल आरपीएस फिजिक्स क्लासेज में आपका स्वागत करता हूं। आज के सेशन में हम लेकर आए हैं integration of some particular function. Integration का एक कह दे तो आत्मा है ये टॉपिक जो होता है इंटीग्रेशन का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आ, और ये इंटीग्रे integral of some particular function हम लोग देखते हैं। आइए, तो ये पहला एक आर्टिकल लेते हैं और ये कह लें कि ये हमारा टाइप फर्स्ट होगा, dx upon x square minus a square one equal to one upon two a log x minus a upon x plus one, x plus a और इंटीग्रेशन कांस्टेंट। तो ये एक पैटर्न है और इस पैटर्न को अगर इस तरह के पैटर्न के सवाल आते हैं तो हम कैसे हल करेंगे वो मेथड सीखेंगे। तो पहली चीज तो ये हो गया। अब यहाँ पे आ, इसका पैटर्न को हम लेते हैं कि कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे now one upon x square minus a square equal to हम लिख सकते हैं one upon x minus a और एक्स प्लस ए। अब आ, है तो आ, आगे चलेंगे तो हम लोगों को एक टॉपिक मिलेगा इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फ्रैक्शन। तो ये टॉपिक तो बनना है पार्शियल फ्रैक्शन का, बट यहाँ पे हम आपको डायरेक्ट मेथड सिखा, सिखाएंगे कि आप इसको कैसे पार्शियल फ्रैक्शन के रूप में इसको दो फंक्शन के रूप में तोड़ सकते हैं। तो देखिए पहली चीज कैसे आप तोड़ेंगे, यहाँ पे हमारे पास है one upon x minus a और फिर है एक्स प्लस ए। इसको हमको दो बार में तोड़ना है। तो पहली चीज आप ऐसा करिए कि यहाँ पे x minus ए लगा दीजिए और यहाँ पे x plus ए लगा दीजिए, ठीक है। और यहाँ का साइन हम लोग चेक कर लेंगे कि क्या होगा, प्लस होगा कि माइनस होगा, यानी दो फ्रैक्शन में हमको इसको तोड़ना है। तो पहली चीज कि जब कोई चीज फ्रैक्शन की चीजें होती है, जैसे वन अपॉन टू हो और प्लस वन अपॉन थ्री हो, तो इसका एलसीएम लेने के लिए थ्री को हम यहाँ पे ले आते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, और टू को इस वन में मल्टीप्लाई करते हैं। तो इस x plus ए को हम यहाँ लाएंगे और x minus ए को इस जगह पर लाएंगे। अब दोनों को अगर सिंप्लीफाई करें, जैसे यहाँ पे x plus ए आ गया और यहाँ पे आ गया x minus ए, तो आप ये देख रहे हैं कि a से a हमारा कट रहा है, x और x मिलके टू एक्स, जबकि यहाँ पे क्या है वन है और यहाँ पे मिला टू एक्स, तो यानी हम यहाँ पे माइनस कर दें, तो अब माइनस कर दें तो x और x cut जाएंगे और माइनस ए और a, यानी देखिए ऊपर क्या मिल गया x plus ए।
एक ब्रैकेट में और माइनस एक्स माइनस ए और नीचे हो गया हमारा एक्स प्लस ए और एक्स माइनस ए। एक्स ने एक्स को काट दिया, अब बचा ए और ए माइनस इस माइनस को प्लस किया तो टू ए। अब टू ए एक्स्ट्रा आ रहा है, हमको चाहिए वन, तो हम क्या करते हैं कि इस टू ए को डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पे वन अपॉन टू ए कर देंगे तो हमको ये फ्रैक्शन के रूप में टूट जाएगा, यानी दो फंक्शन के रूप में आ, टूट जाएगा। तो ये हमारे one upon x minus a और minus one upon x plus a हुआ। अब इतने की जगह पर जो इंटीग्रेशन का टर्म है उसके जगह पर हम लिख सकते हैं one upon two a, one upon x minus a minus one upon x plus a. तो इसको हम लोग रखते हैं, आइए इसके जगह पर रखे one upon two a one upon x minus a minus one upon x plus a d x, यानी दो इंटीग्रेशन का टर्म मिल रहा है। इसको अलग अलग हम टू आ, ये आप हटा दीजिए और यहाँ पे one upon two a integration one upon x minus a d x minus one upon two a one upon x plus a और ये हो गया डी एक्स। अब वन अपॉन एक्स देखें, one upon x d x होता है log log x, log x होता है और एक्स माइनस ए है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, वन अपॉन एक्स हो चाहे one upon x minus a हो, सेम रिजल्ट होगा लॉग एक्स माइनस ए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर ए माइनस एक्स हो जाता तब आपका डिफरेंस हो सकता था, लेकिन एक्स माइनस ए पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी one upon x minus a का इंटीग्रेशन जो होगा लॉग एक्स माइनस ए और one upon x plus a का इंटीग्रेशन होगा लॉग एक्स प्लस ए। अब वन अपॉन टू हम कॉमन ले लें तो log x minus a minus log x plus a, यानी log m minus log n और log m minus log n equal to होता है लॉग एम बाई एन। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं one upon two a log m, m के मतलब x minus a upon n x plus a plus c. ये हमारा पैटर्न नंबर फर्स्ट था। इस तरह के टाइप क्वेश्चन बनेंगे तो कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन टाइप नंबर टू। अब integration d x upon a square minus x square equal to one upon two a log x plus a upon x minus a, x minus a no a minus x होगा।
यहाँ पे a minus x, a minus x होगा, तो ये ए होगा और ये माइनस एक्स होगा, तो ये होगा पैटर्न का। अब यहाँ पे फिर वही कॉन्सेप्ट हम लोग लेकर चलते हैं आ, कि कैसे आ, इसको हम लोग ब्रेक किए थे, तोड़े थे दो पार्टों में। तो पहला तो ये टूट गया, अब आपको तोड़ना सिखा दें। पहली चीज तो यहाँ पे आप लिख लें ए माइनस एक्स और फिर यहाँ पे हम लिख लेते हैं अपान में करके ए प्लस एक्स। तो जैसे आपको बताया कि एलसीएम लेते हैं, तो यहाँ पे एलसीएम आया ए प्लस एक्स और यहाँ पे आ गया ए माइनस ए। अगर यहाँ प्लस का साइन है तो एक्स एक्स कट गया, टू ए, यानी हमको यहाँ पे एक्स नहीं चाहिए, कांस्टेंट होगा हम डिवाइड करके अरेंज कर लेंगे, तो यानी ये प्लस ही होगा, यानी हम लिख सकते हैं a minus x plus one upon a यहाँ पे लिखे तो ए प्लस एक्स, और जो एक्सटर्नल टर्म आ रहा है ए और ए को ऐड करने से टू ए, तो यहाँ पे हम लिख देंगे वन अपॉन टू, तो हमारा हो गया। बस इतने की जगह पर हम ये इस टर्म को लिख सकते हैं। तो ये हमारा हुआ, आ, इस तरह से लिखें, और ये one upon a minus x plus one upon a plus x. अब इंटीग्रेशन में हम दोनों को अलग अलग करेंगे और ये इंटीग्रेशन का पार्ट होगा। आ, यहाँ पे अलग किया, one upon a plus x d x plus one upon two a one upon a minus x d x. तो देखें डियर, ये जो फर्स्ट टर्म है इसका कोई इफेक्ट नहीं है, one upon a plus x कोई दिक्कत नहीं है, हम सीधे सीधे लाग ए प्लस एक्स लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे पैटर्न में चेंजिंग आएगी। इसके लिए आपको समझा दें, अगर आपने माना a minus x equal to t, तो ए का differentiation zero minus d x equal to minus d t, यानी d x equal to minus d t होगा। अब इस इंटीग्रेशन को हम इस रूप में लिख सकते हैं टी और माइनस डी टी, यानी इसका मतलब हुआ कि लाग और टी और लाग और यहाँ पे माइनस आ गया ए माइनस एक्स, यानी सेकंड जो इंटीग्रेशन है उसका होगा minus log a minus x. तो इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, minus one upon two a log a minus a. अब इस इतना टर्म्स कॉमन है, फिर इसको हम कॉमन लें तो log m minus log n का फॉर्मूला लगाएं, लाग एम बटा एन।
तो ये one upon a square minus x square d x equal to है one upon two a log a plus x upon a minus x plus c. तो ये हमारा रिजल्ट होगा। आ, यहाँ पे ये हमारा टाइप टू का पैटर्न होगा। अब आते हैं हम लोग टाइप थर्ड पर। टाइप थर्ड का पैटर्न क्या है? D x upon x square plus a square equal to one upon a tan inverse x upon a plus c. तो अब इस पैटर्न में हमको सॉल्व करना है, तो आइए यहाँ पे लेते हैं हम लोग। Let x equal to a tan theta. अब यहाँ से अगर थीटा को हम सॉल्व करें तो theta equal to tan inverse x upon a मिलेगा। आ, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं x upon a equal to tan theta, tan theta, और यहाँ से अगर थीटा हम निकालें तो मिलेगा हमको tan inverse x upon a, tan inverse x upon a. अब पुट करते हैं और पहले इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो डिफ्रेंशिएट किए तो dx और tan का होता है सेक स्क्वायर थीटा, तो dx equal to a sec square theta into d theta. अब जो चीज है उसको हम लोग पुट कर लेते हैं, a square plus x square tan, no यहाँ पे ये हो गया, ए स्क्वायर हो गया, a square plus a square, x की जगह पर हमको रखना है ए टेन थीटा, तो a square tan square theta, और यहाँ पे जो मिला हमको वो मिला ए डी एक्स की जगह पर हम पुट कर रहे हैं, तो डी एक्स हमारा है ये, तो डी एक्स की जगह पर हम पुट करेंगे a sec square theta into d theta. ये पैटर्न अब देखें, यहाँ से ए स्क्वायर को हम कॉमन लेंगे तो one plus tan square theta और one plus tan square theta मिलेगा सेक स्क्वायर थीटा, यानी नीचे हमको मिलेगा a square sec square theta. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं one plus tan square theta और सेक स्क्वायर तो है ही है ये हमारा, और यहाँ से अब ये भी हमारा सेक स्क्वायर हुआ और ये भी सेक है, तो इसको इसको तो हम काट सकते हैं, तो sec square theta sec square theta d theta और मिला हमको डी थीटा। अब डी थीटा का इंटीग्रेशन हुआ थीटा, अब थीटा की वैल्यू हम पुट कर दें तो थीटा इक्वल टू मिलेगा tan inverse x upon a. तो ये हमारा पैटर्न नंबर थर्ड था। अब आते हैं पैटर्न नंबर जो हमारा फोर्थ है, और वो फोर्थ पैटर्न है integration d x upon root x square minus a square equal to log x plus under root x square minus a square, ये पैटर्न हुआ और प्लस सी। तो अब इस तरह के इंटीग्रेशन है, यहाँ पे हम पुट कर लेंगे let x equal to a sec theta, और यहाँ से हम अगर सेक थीटा की वैल्यू फाइंड करें तो ये आपका x के नीचे आएगा, तो सेक थीटा इक्वल टू मिल जाएगा x अपान ए, तो सेक थीटा हमको मिलेगा x अपान ए। तो आइए आगे का देखते हैं पैटर्न। तो आ, इंटी, इसका डिफ्रेंसिएशन डिफ्रेंसिएशन करें तो x का dx सेक का होता है sec theta into tan theta d theta, ये हमको मिला। अब पुट करते हैं i equal to D x की जगह पर हमको इतना पुट कर देना है और नीचे x की जगह पर हमको पुट करना है ये सेक थीटा, तो ये square sec square theta minus a square. अब ये हुआ, अब यहाँ से ए स्क्वायर आपको दिख रहा है और यहाँ पे ए स्क्वायर। अब इन ए स्क्वायर को हम कॉमन ले लें तो हमको ए बाहर निकल जाएगा रूट के रूट से, और sec square theta minus one होता है टेन स्क्वायर थीटा, और रूट टेन स्क्वायर थीटा तो स्क्वायर कैंसिल करेगा रूट को तो टेन थीटा, यानी नीचे टोटल वैल्यू हमको मिलेगी ए टेन थीटा। तो इसको हम लिख सकते हैं ए सेक थीटा और tan theta upon a square tan square theta, और ये हमको मिला a sec theta tan theta, और then last में ए टेन थीटा आएगा तो ए से ए कैंसिल होगा, टेन से टेन हम काट लेंगे और हमको मिल जाएगा सेक थीटा, और सेक थीटा का इंटीग्रेशन होता है log sec theta plus tan theta plus c one. अब सी वन क्यों जोड़े हैं वो आगे चलकर कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं। तो पहले देखिए सेक थीटा तो हमको मालूम हो चुका है एक्स अपॉन ए है, लेकिन यहाँ पे टेन थीटा तो इसको हम बदलेंगे सेक में, तो under root sec square theta minus one, तो sec theta plus sec square theta minus one. अब x upon a, x upon a हम पुट करते हैं इनके जगह पर, तो ये x square upon a square minus a one. अब इसका एलसीएम ले लें तो यहाँ पे ए स्क्वायर नीचे ये हो जाएगा, तो log x upon x square minus x a square upon a square. अब इसको सॉल्व करें तो x plus root x square minus a, यहाँ से ए मिल चुका हमारा और ये ये है, तो total x plus root x square minus a square upon a. अब यहाँ पे लाग एम अपान एन का फॉर्मूला लगाएं तो log m, log m by n का फॉर्मूला होता है log m minus, log m minus और लॉग एन, ये फॉर्मूला होता है हमारा। तो इस फॉर्मूले को यूज करेंगे तो log x root x plus root x square minus a square minus log a plus c one. अब इसको ए भी कांस्टेंट है तो इसको हम अनदर कांस्टेंट सी सपोज कर लेते हैं, तो हमको मिला log x plus root x square minus a square plus c one. तो ये इंटीग्रेशन का रिजल्ट हुआ और c equal to c one minus log a, यानी हम लिख सकते हैं d x upon root x square minus a square equal to log x plus root x square minus a square plus c. ये पैटर्न था हमारा फोर्थ। अब आते हैं फिफ्थ के तरफ, तो d x upon root a square minus x square equal to sine inverse x upon a plus c. फिर इसमें हम x की जगह पर हम पुट करेंगे ए साइन थीटा, तो पुट कर लेते हैं let x equal to a sine theta, तो साइन थीटा हमको मिलेगा, थीटा इक्वल टू मिलेगा sine inverse x upon a. अब इसका हमको करना है डिफ्रेंसिएशन, तो डिफ्रेंसिएशन करें तो d x equal to a cos theta into d theta. अब डी एक्स की जगह पर हम पुट करेंगे a cos theta d theta और यहाँ पे x की जगह पर ए साइन थीटा, देन हमको रिजल्ट मिलेगा one upon under root a square minus a square sine square theta a cos theta into d theta. नीचे हमको मिला one upon under root a square cos square, a square को कॉमन ले लेंगे तो one minus sine square theta, तो a square cos square theta और a cos theta into d theta, a cos theta into d theta. अब समाकलन हुआ a cos theta a cos theta into d theta, तो ये आपका कैंसिल हुआ। अब डी थीटा हुआ तो थीटा प्लस सी और थीटा की हम वैल्यू पुट करेंगे तो थीटा हमको मिल जाएगा आ, समाकलन d x upon root a square minus x square d x sine inverse x upon a plus c. ये हमारा रिजल्ट हुआ। आ, अब ये हमारा पैटर्न था फाइव, अब पैटर्न सिक्स देखते हैं और सिक्स पैटर्न है हमारा d x upon x square plus plus यहाँ पे है d x upon x square minus a square का कर चुके थे हम लोग, तो d x upon under root x square plus a square equal to log x plus root x square plus a square. यही जब माइनस था तो यहाँ पे माइनस हो जा रहा था, बाकी कोई चेंजिंग नहीं आ रही थी। तो यहाँ पे आते हैं हम लोग, सपोज करते हैं x equal to a tan theta, तो यहाँ से tan थीटा के अगर निकालेंगे तो x अपॉन ए मिलेगा। अब इसको हम कर लेते हैं डिफ्रेंसिएशन, तो dx equal to a tan, ये tan का हो जाएगा sec square theta into d theta. अब इस dx की जगह पर हमको पुट करना है इतना, ये sec square theta into d theta, और इस x की जगह पर हमको पुट करना है a tan theta. तो अब रखकर इसको सिंप्लीफाई करना है, तो हम लोग सिंप्लीफाई कर लेंगे, a sec square theta into d theta upon a root a square tan square theta plus a square. अब ए स्क्वायर तो दिख रहा है कॉमन है, तो ए स्क्वायर को कॉमन लिया तो one plus tan square theta और one plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर थीटा। तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, आ, root a square sec square theta आता तो आ, ए सेक थीटा। अब एक सेक हमारा कैंसिल होगा, ए से ए कैंसिल होगा, देन हमको रिजल्ट मिलेगा sec theta into d theta. अब यहाँ पे जो मिला log sec theta plus tan theta और ये सी वन, और सी वन का कंसेप्ट अभी प्रीवियस वाले में देखे थे हम लोग, क्यों सी वन जोड़ दे रहे हैं। अब आ, सेक थीटा हमको नहीं मालूम है, tan theta x upon a, तो सेक की जगह पर हम रूट ले लेते हैं tan square one plus tan square theta, तो log tan theta plus under root tan square theta plus one. अब आ, रखते हैं x upon a plus x square upon a square plus one. अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमको मिलेगा इस तरह से, और लास्ट में यहाँ ये आएगा, यहाँ ये है ही है हमारा। अब दोनों को सॉल्व करें, सिंप्लीफाई करें तो x plus under root x square plus a square, नीचे ए मिलेगा वही minus log log m by n का फॉर्मूला लगाएंगे तो minus log a plus c one, और इस टोटल की जगह पर हम अनदर कांस्टेंट रख देंगे सी, तो हमको फाइनल रिजल्ट मिला log x plus under root x square plus a square और प्लस सी। तो ये हमारा फाइनल रिजल्ट था। आ, अब लेते हैं हम लोग जो हमारा पैटर्न है, सिक्स पैटर्न हो गया। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन एराइज होता है और स्टूडेंट ये पूछा करते हैं, सर हमें ये बताइए कि आप तो आसानी से पुट कर ले रहे हैं कि आ, इसके जगह पर सेक, इसके जगह पर टेन, लेकिन हम कैसे जानेंगे कि यहाँ पे हम सेक रखें कि टेन रखें कि कास रखें कि साइन रखें। तो स्टूडेंट इसका, इस प्रश्न का जवाब, मतलब सारी चीज पढ़ाने के बाद जब कोई स्टूडेंट इस तरह का सवाल पूछता है तो थोड़ा सा आ, अटपटा लगता है, बट आ, जो होता है कि इसका जवाब एक ही है कि प्रैक्टिस। प्रैक्टिस से ये पता चलेगा कि हम किसके जगह पर क्या पुट करें। फिर भी आ, एक आसान पैटर्न बनाने के लिए, एक इजी तरीके बनाने के लिए आ, एक कुछ पैटर्न है, कुछ एक्सप्रेशन है जिसमें हम क्या पुट करेंगे, क्या सब्स्टिट्यूशन होगा हमारा, वो हम लोग देख लेते हैं। तो प्रैक्टिस से ही पता चलेगा कि हमको किस पैटर्न पर क्या रखना है, लेकिन एक तरीका है, कुछ एक्सप्रेशन हम लोग देख लेते हैं। तो आइए, एक्सप्रेशन है और यहाँ पे और यहाँ पे क्या सब्स्टिट्यूशन करेंगे, तो पहला है कि अगर a square plus x square का पैटर्न हो, चाहे x square plus a square का, तो x equal to a tan theta put किया जाएगा या ए काट थीटा। तो अक्सर ए टेन थीटा ही पुट करते हैं, काट पर हम लोग नहीं जाते हैं। आ, अगर दूसरा पैटर्न है कि अगर ये माइनस है तो यहाँ पे a square minus x square है तो हम लोग पुट करेंगे a x equal to a sine theta या x equal to a cos theta. अगर यही एक्स पहले आ जाए, x square minus a square हो जाए, तो उस कंडीशन में एक्स की जगह पर हम पुट करेंगे ए सेक थीटा। अगर कुछ इस तरह का पैटर्न हो, a plus x upon root में a plus x upon upon a minus x या यही root a minus x x upon a plus x हो, तो इन दोनों पैटर्नों पर एक ही चीज पुट करते हैं और वो पुट करते हैं x equal to a cos cos two theta. एक पैटर्न और बनता है x minus alpha upon beta minus x और under root x minus alpha एक ब्रैकेट में और एक्स माइनस बीटा दूसरे ब्रैकेट में है। तो यहाँ पे जो सब्स्टिट्यूशन होता है थोड़ा अलग होता है, x equal to a cos square theta plus beta x equal to alpha cos square theta plus beta sine square theta. ये हमारा सब्स्टिट्यूशन होता है आ, कि कैसा पैटर्न होगा तो हम क्या पुट करेंगे, ये तरीका है। अब आते हैं पैटर्न नंबर सिक्स पैटर्न हम लोग देख लेंगे। पैटर्न नंबर सेवन देखते हैं। और मैंने कहा कि ये इंटीग्रेशन की आत्मा है, यहीं पे सारे इंटीग्रेशन के बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखने पड़ते हैं। अगर यहाँ का कॉन्सेप्ट सीखते हैं तो आगे के रास्ते आसान होते जाएंगे। तो आइए यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि आ, एक पैटर्न है और इस तरह से हो और d x upon a x square plus b x plus c, ये हमारा जो है आ, वो तो डी एक्स भी हो रह सकता है, लेकिन ये है बी एक्स। तो b x plus c quadratic equation हो तो उसका इंटीग्रेशन हम कैसे करेंगे, तो पहले आपको तरीका देखते हैं। आइए ए एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे बी है, बी एक्स प्लस सी ये हम ले लेंगे और इसमें करेंगे क्या कि जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है उसको हम करेंगे आ, निकाल कर बाहर। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हमने निकाल दिया, आ, a x square plus b upon a x plus c upon a, ये हमको मिल गया। अब जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट हमने पहला काम होगा फर्स्ट स्टेप में कि एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को हटाना, तो एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को हम लोगों ने हटा लिया। अब जो एक्स का कोफिशिएंट है b by a, b by a, उस कोफिशिएंट का आधा, मतलब बी बाई ए का आधा जो होगा वो वन बाई टू, तो b by two a, b by two a का वर्ग आपको जोड़ना है और बी बाई टू ए का वर्ग ही घटाना है इसमें, तो परफेक्ट स्क्वायर बनाया जाता है इसको। तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने का ये तरीका है कि जो यहाँ पे x का कोफिशिएंट है उसका आधा करेंगे, आधे का वर्ग जोड़ेंगे और आधे का वर्ग ही घटाएंगे, तो ये हमको मिलेगा a x square plus b by a x plus b square upon four a square plus c by a minus b square upon four a square. यानी इसको हम काट दें तो हमको कोई चेंजिंग नहीं आएगी, सेम वही यही रिजल्ट लिख रहा है हम लोग, तो हम लोगों ने लिख लिया। अब देखें कि यहाँ से जो हमारे पैटर्न हुए ये थ्री टर्म मिलकर बनेंगे x plus b upon two a का होल स्क्वायर, ये बन गया परफेक्ट स्क्वायर। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो पहले आते हैं x plus b by two a, यहाँ पे टू ए रहेगा और यहाँ पे मिला हमको four a c minus b square, यहाँ पे सी बाई ए था minus b square upon four a square. अब इसका अगर एलसीएम लें तो यहाँ पे भी हम आ, इतने का फोर ए को मल्टीप्लाई कर दें और ऊपर भी फोर ए को मल्टीप्लाई कर दें तो ऊपर हमको फोर ए सी मिला बी स्क्वायर और नीचे हो गया फोर ए स्क्वायर। तो आइए अब आ, ये पैटर्न हुआ। अब हमारा पैटर्न, अब इसमें दो केस एराइज होंगे। If four A C greater है बी स्क्वायर से, मतलब आ, इसकी वैल्यू अगर इस बी स्क्वायर से अधिक है तो यहाँ प्लस होगा, यहाँ प्लस होगा तो प्लस होगा तो उसका केस क्या बनेगा, one upon d x upon a x square plus b x plus c. अब इसी को हम ये कर दें कि डी एक्स ये टू ए होगा, आ, छूट जा रहा है, बी अपॉन टू ए, और ये हमने root four a c minus b square upon two a का होल स्क्वायर कर दिया। अब इतने को हम टी मान लेते हैं, तो टी मान लें x plus b upon two a, तो ये आ, हो जाएगा d x equal to d t. अब यहाँ पे पुट कर दें one upon a integration d x upon t square और root four a c minus b square upon two a. अब इसी को हम क्या करते हैं, वन अपॉन ए और ये इसकी वैल्यू इंटीग्रेशन था हम लोग का ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर का, वन अपॉन ए और tan inverse x by a. तो चलिए वन अपॉन ए, ए की जगह पर हमको मिला root four A C minus B square upon two A और tan inverse t upon four A C minus B square upon two A. तो ये हम इसको सिंप्लीफाई करें तो टू रेसिप्रोकल होकर ऊपर आया है और ये टू ए हो गया और यहाँ से अब इसको हम सिंप्लीफाई करें तो यहाँ पे टू ए एक्स आएगा, two A two A cancel out होगा तो two upon under root four A C minus B square और tan इनवर्स यहाँ पे हम ले लेते हैं टू, यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ से हटा two A x plus b under root four A C minus B square plus c. तो ये रिजल्ट मिलता हमको। अब केस नंबर टू ले लेते हैं और केस नंबर टू कि अगर बी फोर ए सी से बड़ा बी स्क्वायर हो जाए तो अब आप देखें four A C minus B square, अगर ये बड़ा है इससे तो ये पूरा टर्म निगेटिव होगा, बस इतना ही सीखना था हमको। तो हम यहाँ पे one upon a d x t square यहाँ पे निगेटिव आ जाएगा और t square minus root b square minus four A C upon two A. अब ये फार्मूला हमको ये वाला लगाना है t x square minus a square और डी एक्स। तो ये फार्मूला था हम लोग का log one upon two A, one upon two A log x plus a upon x minus a. इस फार्मूले को यूज करेंगे और then simplify करेंगे। तो यहाँ से हमको ये फार्मूला लिखे वन अपॉन ए और टू ए, ए की जगह पर हमारे पास इतना मिला two A, two A one upon a तो पहले से है और टू ए, ए की जगह पर root under root b square minus four A C upon two A log t minus under root b square minus four A C upon two A t plus under root b square minus four A C upon two A plus c. अब टी की वैल्यू जो है हमारे पास x plus b upon two A, इसको हम पुट कर देंगे और then simplify करेंगे तो हमको मिलेगा आ, यहाँ पे टू ए होगा और यहाँ पे भी टू ए लिख लें। तो अब इसको हमको सिंप्लीफाई करना है तो two a x plus b, तो यहाँ से हमको मिलेगा टू ए एक्स, यहाँ टू नहीं होगा प्लस बी होगा और यहाँ टू नहीं होगा और बाकी ये सिंप्लीफिकेशन हुआ। इस तरह से हम पैटर्न पर सवाल लगा सकते हैं। अब अगला पैटर्न लेते हैं, इस पर एक एग्जांपल्स लेते हैं और एग्जांपल्स हैं हमारे पास d x upon three x square plus thirteen x minus ten. तो पहला काम क्या है, हम लोग को थ्री को हटाना, तो यानी एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को हम हटाएंगे तो हटा दिया। तेरह थर्टीन अपॉन थ्री x minus ten upon three. अब इसका हाफ करना है, एक्स के, आ, एक्स के कोफिशिएंट थर्टीन अपॉन थ्री का हाफ मीन्स इतना, तो thirteen by six, thirteen by six होगा और थर्टीन बाई सिक्स का स्क्वायर हमको जोड़ना है और वही चीज घटाना है। तो आइए आ, यहाँ पे x square plus thirteen by three plus thirteen by six का square one sixty nine upon thirty six minus one six nine upon thirty six minus ten upon three. अब आ, इसको एक टर्म बनाएंगे और इसको एक टर्म एक साथ रखेंगे तो फिर हमको मिलेगा one upon three x plus thirteen upon six का whole square minus one sixty nine plus one twenty upon thirty. ये हमको मिल गया टू एटी नाइन और ये जो हुआ हमको टू एटी नाइन यानी सेवनटीन अपॉन सिक्स का स्क्वायर मिला। तो ये जो पैटर्न बना हमारा किस पैटर्न का हुआ, ये पैटर्न हुआ x square minus a square equal to one upon two a और log x minus a upon x plus a. तो अब इसी फॉर्मूले को यानी इसको हम t पहले सपोज करें तब ये फॉर्मूला लगाएंगे d x equal to d t. अब रखते हैं यहाँ पे one upon three integration d x upon t square minus seventeen upon six. Formula बताई दिए क्या होता है, आ, फार्मूला आ, ये हमारा फार्मूला है। अब यहाँ पे हम पुट करते हैं तो one upon three one upon two a, a की जगह पर seventeen upon six log t minus seventeen upon six plus t plus seventeen upon six. अब t की वैल्यू हम पुट कर लेंगे तो x plus thirteen upon six minus seventeen upon six, x plus thirteen upon six plus seventeen upon six. तो ये हमारा रिजल्ट हुआ लाग एक्स और यहाँ पे माइनस फोर अपॉन सिक्स और x plus thirteen upon six. अब इसको आप सिक्स यहाँ पे भी है सिक्स, तो सिक्स एक्स माइनस फोर और यहाँ पे बना देते हैं सिक्स एक्स प्लस थर्टीन। तो ये हो गया सी वन। अब ये काम करते हैं, यहाँ से टू तो बाहर निकल सकता है इन दोनों में और इसमें सिक्स बाहर निकल सकता है, तो one upon seventeen log two by six three x minus two x plus five, ये इसको हमने थ्री कर दी, ठीक है। अब फिर हम क्या करेंगे, लाग एम बाई एन का फार्मूला लगाए, लाग एम माइनस एन।
log n, और फिर दूसरा फार्मूला लगाएंगे m इंटू एन का लाग एम होता है और प्लस होता है लाग एन, देन तब फाइनल रिजल्ट हमको मिलेगा। तो आइए यहाँ पे one upon seventeen log three x minus three upon x plus five, और ये थ्री है माइनस का हम लगा दिए log minus three log C one. अब इतने को हम क्या करेंगे, आ, सी मान लेंगे और देन हमारा रिजल्ट हुआ। आप यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं, आ, आपके ऊपर है, लेकिन आ, यहाँ जहां तक सिंप्लीफाई होता है वहां तक क्या किया जाता है, सिंप्लीफाई किया जाता है। तो ये सिंप्लीफिकेशन यहाँ तक जा सकता है, इसलिए, आ, यहाँ तक सिंप्लीफाई करेंगे, देन सिंप्लीफिकेशन लास्ट सिंप्लीफिकेशन तक जाते हैं। तो लास्ट रिजल्ट हमको मिला, seventeen, three x minus two upon x plus five plus c, ये रिजल्ट हुआ इसका। अब नेक्स्ट, आर्टिकल लेते हैं टाइप एट, और ये, आ, टाइप हो रूट में, तो पैटर्न तो हमारा वही चलेगा जो हम लोग काम किए हैं। हमको यही हटाना है एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को, फिर जितना यहाँ पे आएगा उसका हमको आधा करके, आ, वर्ग को जोड़ना है, फिर वही चीज घटानी है। तो वन अपॉन रूट ए को कॉमन ले लेंगे और d x, root x square plus b by a x plus c by a. फिर हमको क्या करना है, आ, इसको, आ, b by a, two a का वर्ग और फिर, आ, plus four a c minus b square upon four a square. ये जो पहले पैटर्न बनाए थे वही पैटर्न यहाँ पे बन रहा है हमारा। तो सेम पैटर्न हमको मिला। अब इस पैटर्न को चेंज नहीं करना हमको, तो आगे का हम लोग देखते चलेंगे। तो आगे हमको मिलेगा कि इफ फोर ए सी, बड़ा हो, ग्रेटर हो बी स्क्वायर से, तो उस कंडीशन में हमको कौन सा रिजल्ट लगाना होगा, हमको ये फार्मूला मिलेगा dx upon root x square plus a square equal to log x plus root x square plus a square plus a. अगर ये केस नंबर टू हम लोग ले लेते हैं, और केस नंबर टू है हमारा कि अगर फोर ए सी छोटा हो बी स्क्वायर से तो वो निगेटिव होगा, और तब फार्मूला हमारा लगेगा log x plus under root x square minus a square plus a. तो ये हमारा रिजल्ट होगा। अब इस पर एक एग्जाम्पल्स लेते हैं, और ये एग्जाम्पल्स है हमारा One upon under root five x square minus two x d x. तो पहला काम हमको फाइव हटाना, तो फाइव हम हटा दिए, तो फाइव को हटा दिए तो root x square minus two by five x मिला। अब इतने का हाफ यानी टू बाई फाइव का हाफ वन बाई टू, तो ये हमारा हो गया one by five. Two by five का हाफ जो होगा वो होगा वन बाई फाइव, तो ये हमको मिल गया आ, हाफ हमारा। अब आगे का पैटर्न देखते हैं, तो आगे क्या करना है, अब वन बाई फाइव के वर्ग को जोड़ना है, यानी one upon two twenty five eight करेंगे उतना ही हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हमको मिलेगा ये आ, निकल चुका है d x upon integration d x upon x square minus two by five x plus one upon five का square minus one upon five का स्क्वायर। अब इसको हम लिख सकते हैं x minus one upon five का होल स्क्वायर, तो ये हमको मिल जाएगा आ, तो d x upon x minus one upon five का whole square minus one upon five का स्क्वायर, ठीक है। तो अब यहाँ से आगे चलेंगे, let x minus one upon five equal to t, तो डी एक्स इक्वल टू मिलेगा d t, d x equal to d t. अब ये हमको मिल गया इतने की जगह पर one upon root five integration d t upon, अरे ये नहीं है, t square minus one upon five का होल स्क्वायर, तो रूट में ही था, सॉरी यहाँ छूटा है, यहाँ पे सब के सब रूट रहेंगे तो रूट में छूट गया है यहाँ पे। आ, तो आइए आगे देखते हैं, one upon root five log t plus under root t t square minus one upon five का होल स्क्वायर, ये हमारा रिजल्ट होगा। अब टी की वैल्यू हम पुट कर दें तो one upon root five log x minus one upon five plus under root x minus one upon five minus one upon five, यानी जब इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमको वही चीज मिलेगा टू अपॉन फाइव एक्स, तो इतने की जगह पर हम वही चीज रख सकते हैं। तो one upon root five log integration x minus sorry bracket में modulus x minus one upon five plus under root x square minus two x upon five plus c, तो ये हमारा रिजल्ट होगा। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट जो हमारी टाइप बनेगा nine, nine pattern integration p x plus q upon a x square plus b x plus c d x.
अब आ, बेहतर पैटर्न ये भी है और इस पैटर्न को हम लोग सीखेंगे तो पहला काम करना होगा पी एक्स प्लस क्यू के जगह पर हम जितना पी एक्स प्लस क्यू है उसके जगह पर मान लेंगे a d by d x denominator d by d x of denominator plus b. अब यहाँ से हम क्या करते हैं p x plus q equal to इसका डिफ्रेंसिएशन किए तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स, एक्स का वन, सी का जीरो, तो two a x plus b और प्लस बी, इसको हम रिलेशन फर्स्ट मान लेंगे। और अब इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो p x plus q equal to two a a x plus a b plus b. अब इक्वेटिंग करते हैं coefficient of x and constant term on both side, मतलब x के कोफिशिएंट, x का कोफिशिएंट यहाँ पे टू ए ए है और यहाँ पे क्या है p है, और कांस्टेंट टर्म ये है और इधर q है। तो हम अगर इक्वेटिंग करेंगे तो हमको मिल जाएगा a की जगह पर p अपॉन टू ए और फिर a b plus b equal to मिलेगा q, यानी a की वैल्यू हम पुट कर दें p, p b upon two a plus b equal to q. अब इतना हम ले आए इस तरफ तो b की वैल्यू हमको मिल गई q minus P B upon two a. अब जो हमारा इक्वेशन फर्स्ट था उस इक्वेशन में इस वैल्यू को हम पुट करेंगे तो from equation first P x plus q equal to P upon two a, two a x plus b plus q minus P b upon two a, ये हमको मिल गया। अब जो पी एक्स प्लस क्यू है उसके जगह पर हम इतना पुट करेंगे। अब इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये राइट हैंड साइड का जो लंबा सा टर्म मिला है वो पी एक्स प्लस क्यू के बराबर ही है, लेकिन हमने इंटीग्रेशन के पैटर्न को जो होता है पी सरल करने के लिए इस तरह से किया गया। अब आते हैं हम लोग इंटीग्रेशन लेते हैं तो हेंस हम जानते हैं आ, कि P x plus q upon a x square plus b x plus c और equal to P upon two a two a x plus b upon a x square plus b x plus c plus Q minus P b upon two a upon a x square plus b x plus c. तो ये हुआ। अब इसी को हमको इंटीग्रेट करना है तो हम इंटीग्रेट कर देते हैं और इंटीग्रेट करेंगे तो हमको मिल जाएगा p upon two a two a x plus b d x upon a x square plus b x plus c plus, ये हमारा कांस्टेंट है तो इंटीग्रेशन से बाहर कर लेंगे, p upon two a constant है तो इंटीग्रेशन से बाहर कर लेंगे। अब a x square plus b x plus c, और ये पैटर्न पुराना है पहला जो हम लोगों ने देखा था क्वाड्रेटिक इक्वेशन का a x square plus b x plus c का पैटर्न मिला।
अब इसको आपको समझना है, ये तो हम समझा चुके हैं, यानी जो सेकंड पार्ट है उसको हमको नहीं देखना है, इसको देखना है। तो पहली चीज तो आ, जो आ, क्या करते हैं विस्तृत चलेंगे और उसका देखेंगे, लेकिन आपको एक तरीका देखें, तरीका मैंने कई बार बता चुका। यहाँ पे f dash x upon f of x और डी एक्स हो, यानी अगर डिनोमिनेटर का डिफ्रेंसिएशन अगर न्यूमरेटर में रखा है तो उसका इंटीग्रेशन जो होगा वो लाग होगा f of x, f of x या लाग डिनोमिनेटर। तो यहाँ पे सीधे सीधे हम लिख सकते हैं लाग डिनोमिनेटर, क्योंकि इसका डिफ्रेंसिएशन जो होता है न्यूमरेटर में रखा गया। और ये सेकंड वाले पैटर्न पर हम लोग काम कर चुके हैं तो उसको अभी नहीं देखेंगे, और फर्स्ट का पैटर्न हम लोगों ने देख लिया, तो इसको हम p upon two a log a x square plus b x plus c और plus q minus p b upon two a integration one upon a x square plus b x plus c d x, इसका पैटर्न हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, यानी ये पैटर्न का कंप्लीट हुआ। अब इस पर हम लोग लेंगे एक एग्जाम्पल्स, और एग्जाम्पल्स लेते हैं, और एग्जाम्पल्स है हमारा x plus two upon two x square plus six x plus five. तो यहाँ से अब पहला काम वही x plus two equal to हमको क्या मानना है, आ, तो x plus two equal to ले लिए a d by d x, differentiation of denominator plus b. अब ये एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन जो होगा टू एक्स और एक्स का वन और फाइव का जीरो, तो इसको हम लिख सकते हैं इस तरह से x plus two equal to a four x plus six plus b, इसको हमने मान लिया इक्वेशन फर्स्ट। अब आ, ये यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं x plus two equal to four a x plus six a plus b. अब equating, equating coefficient of x and constant term on both side, तो x का कोफिशिएंट यहाँ पे फोर ए यहाँ पे वन, तो four a equal to one और a equal to one by four और six a plus b equal to two, a की जगह पर वन बाई फोर हम पुट कर दें और यहाँ पे थ्री बाई टू मिला तो b equal to two minus three by two one by two, यानी a और b का मान मिल चुका, वैल्यू मिल चुकी। अब इसको हम इक्वेशन टू वन में पुट कर देंगे तो ये from one x plus two equal to one upon four, four x plus six plus one by two. अब हमारा x प्लस टू है उसके जगह पर हम इतना पुट कर सकते हैं। तो आइए इंटीग्रेशन का जो therefore I equal to x plus two upon two x square plus six x plus five d x. अब यहाँ पे हम पुट करें तो one upon four, four x plus Four x plus six upon two x square plus six x plus five d x plus one upon two one upon two x square plus six x plus five d x. अब इसको हम आ, जो होता है कि एक I one suppose कर लेते हैं, इसको आई टू सपोज कर लेते हैं, तो one upon four I one plus one upon two I two, इसका तो हम लोग डायरेक्ट कर सकते हैं, लेकिन विस्तृत यानी एक्सटेंशन मेथड से आपको समझाने के लिए हमने मान लिया। हम तो सीधे सीधे लिख सकते थे कि log two x square plus six x plus five होगा, और इसको हम लोग ओपन कर लेंगे तो ये हमारा इक्वेशन टू मिला। अब I one equal to है कितना, I one equal to के लिए मतलब इस इंटीग्रेशन के लिए two x square plus six x plus five equal to t मान लिए। अब इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो डिफ्रेंसिएशन आएगा four x plus six d x equal to d t, तो I one हमको मिल जाएगा one upon t d t. यही चीज हमको मिला log t plus c one. अब ये log two x square plus six x plus five plus c one. अब आते हैं हम लोग सेकेंड टर्म के लिए फॉर I to के लिए, I two one upon two x square plus six x plus five. पहली चीज यहाँ से टू को हटाएं, तो टू को हटाते हैं तो हमको मिल गया one upon two integration one upon x square plus three x plus five by. अब इसका half three by two, three by two का वर्ग नाइन बाई फोर एड करना है, नाइन बाई फोर माइनस करना है, तो x square plus three x plus three by two plus five by two minus three by two का होल स्क्वायर। अब ये होगा x plus three by two का होल स्क्वायर, तो यहाँ से हम लिख रहे हैं x plus three by two का whole square plus three by two का होल स्क्वायर। ये आपको आ, इसका हम सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ फाइव बाई टू है और यहाँ से मिला nine upon four, nine upon four, तो फाइव माइनस यहाँ पे आ, टू को मल्टीप्लाई कर दें तो ये हमारा ten minus nine upon four यानी वन अपॉन फोर, ये वन अपॉन टू का होल स्क्वायर होगा। अब पैटर्न अब देखें a square plus x square plus a square का पैटर्न मिल रहा है, तो इसको हम सपोज कर लें x plus three by two equal to t, तो d x equal to d t हमको मिलेगा। अब इसको हम सॉल्व करें तो one upon two integration d t upon t square plus one by two का होल स्क्वायर, और ये था हम लोगों का x square plus a square d x equal to one upon a tan inverse x by a, ये रिजल्ट मिला। तो अब यहाँ से इसका हम एक one upon two one upon a, a का मतलब one upon two tan inverse T upon A, x upon A, तो t upon A C two. अब ये one by two, one by two cancel हो जाएगा, देन हमको मिलेगा टेन इनवर्स और टू रेसिप्रोकल होके ऊपर चला गया तो two t plus c two. अब यहाँ पे पुट कर देते हैं tan inverse two x plus three by two. अब इसको सिंप्लीफाई करें तो टू एक्स प्लस थ्री या टू से टू कैंसिल होगा तो tan inverse two x plus three plus c two. अब इन I one और आई टू की वैल्यू हम समीकरण दो जो इक्वेशन टू है उसमें हम पुट कर दें तो one by four I one plus one by two I two, यहाँ पे one by four log two x square plus six x plus five plus c one upon four plus one by two tan inverse two x plus three c two upon two. अब C C one upon four और सी टू अपॉन टू दोनों को एक कंबाइंड कांस्टेंट के रूप में चेंज कर देते हैं और रिजल्ट हमको मिल जाएगा one upon four log two x square plus six x plus five plus one upon two tan inverse two x plus three plus c. ये हमारा रिजल्ट हुआ। आ, अब पैटर्न एक और है, वो पैटर्न देख लेते हैं टाइप टेन। और टेन का हमारा पैटर्न है P x plus Q upon root A x square plus b x plus c d x. तो पहले नीचे का तो हम लोग कर, कर चुके हैं, इसी का इसका भी हम लोग कर चुके हैं। तो जैसे पैटर्न नंबर नाइन था सेम इस पैटर्न में चलेगा, लेकिन इसमें हमको थोड़ा सा एट एट पैटर्न को भी देखना होगा क्योंकि नीचे रूट है। तो हम फिर P x plus Q equal to मान लेंगे A d by d x A x square plus b x plus c plus b, और ये हमको मिल जाएगा two a x plus b plus b. अब यहाँ से ए और बी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो हमको ए की value P upon two A, B की value Q minus P B upon two A put कर लेते हैं तो ये इतना मिला। अब ये दो आ, दो इंटीग्रेशन में टूट जाएगा। अब इस पर एक एग्जाम्पल्स हम ले लेंगे और एग्जाम्पल्स हमारा x plus three upon root five minus four x minus x square d x. अब x प्लस थ्री के जगह पर हमको लेना है now x plus three equal to A d by d x five minus four x minus x square plus b. अब x प्लस थ्री इसका जीरो, इसका x का वन और इसका टू एक्स, तो ये मिल गया। और b, अब फिर वही काम हमको करना है, equating the coefficient of x and constant term on both side. Then हमको मिलेगा इस तरफ यहाँ पे माइनस टू ए, ए को इसमें मल्टीप्लाई किए तो माइनस टू ए एक्स और एक्स का वन है, इधर माइनस टू ए है तो ए की value minus one by two और फिर minus four a plus b equal to three आएगा और ए की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करें माइनस वन बाई टू तो फोर बाई टू मतलब टू, तो ये हमको मिल जाएगा टू और बी की वैल्यू आएगी वन, यानी ए और बी की वैल्यू मिल गई। अब ए और बी की वैल्यू इक्वेशन फर्स्ट में हम पुट कर लेंगे तो फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट और x plus three equal to minus one by two minus four minus two x plus one. अब इसको हम पुट करते हैं और इंटीग्रेशन को दो पार्टों में तोड़ते हैं तो इंटीग्रेशन हमारा minus one by two minus four minus two x under root under root five minus four x minus x square plus one by one by root five minus four x minus x square और यहाँ पे डी। अब देखिए फर्स्ट टर्म को इसको I one suppose करेंगे, लेकिन इसको हम डायरेक्ट सिखा दें आपको। देखें कि अगर यहाँ पे कि एफ डैश एक्स हो और नीचे हमारा रूट एफ ऑफ एक्स हो, रूट एफ ऑफ एक्स हो, पहले एफ एक्स होता था नीचे, अब यहाँ पे रूट एफ एक्स है तो ये मिलेगा टू और रूट इसका इंटीग्रेशन होगा two root f of x, ये होगा। यहाँ पे पैटर्न को हमने आपको समझाया और ये कैसे होगा इसी पैटर्न में आपको सिखा देंगे। तो इस पैटर्न में हम आपको सिखा देंगे कि ये, लेकिन अगर आप इस कॉन्सेप्ट को लर्न करते हैं तो काफी आपको मदद करेगा, हेल्प करेगा क्वेश्चन लगाने में। तो ये इसको हम पहले को I one suppose कर लेते हैं और दूसरे को आई टू, इसको हमने इक्वेशन फर्स्ट माना। अब I one हमारा कितने के इक्वल है तो I one लेते हैं minus four minus two x root five minus four x minus x square और यहाँ पे तो डी एक्स रहना ही है। अब नीचे वाले टर्म को हम सपोज कर लेते हैं फॉर I one के लिए पुट कर लेना है five minus four x minus x square equal to t. अब इसका हम करें डिफ्रेंसिएशन तो हमको मिलेगा minus four minus two x d x equal to d t, यानी ऊपर वाला टर्म हमारा रिप्लेस हो गया डी टी से और नीचे हो गया रूट टी, तो one upon root t d t. तो अब यहाँ पे डायरेक्ट आ गया। अब यही बात कहने, कहे थे हम आपको समझाने के लिए, यानी वन अपॉन रूट टी है तो टी को ऊपर ले जाएंगे तो माइनस वन अपॉन टू और डी टी। जब बेसिक फार्मूला लगाएंगे तो minus one upon two plus one और नीचे minus one upon two plus one. अब ऊपर हमको मिल जाएगा t power one by two और नीचे भी मिल गया वन बाई टू।
तो टू तो ऊपर नीचे का रेसिप्रोकल होकर ऊपर गया और ये हो गया रूट टी। तो आप इस कंसेप्ट को याद रखें कि अगर इन, ये दिया है f dash x upon under root f of x और डी एक्स, तो आपको कितना मिलेगा two root f of x plus c, ये होगा। तो हमको मिल गया टी की वैल्यू यहाँ पुट कर लेंगे। अब two under root five minus four x minus x square plus c one, I one हमको मिल गया, आई टू हम लोग निकाल लेते हैं, तो ये हो गया। अब यहाँ पे तो था कि हमको x का को, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऑलरेडी वन है, अब ध्यान नहीं देना है। एक्स का कोफिशिएंट है हमारे पास फोर, तो फोर का हाफ हुआ टू, टू का स्क्वायर हुआ फोर, यानी फोर एड करना है, फोर सब्ट्रैक्ट। अब यहाँ पे आपको ये सीखना है कि कब हम प्लस वाले चिन्ह को एक साथ रखेंगे, कब माइनस वाले चिन्ह को। तो यहाँ पे तो देखिए ये माइनस है, ये माइनस है, अगर माइनस वाला हम कर ले यहाँ पे माइनस फोर और माइनस फोर एक्स और माइनस एक्स स्क्वायर, तो ये सब के सब माइनस हुए, माइनस को हम कॉमन ले लेंगे तो four plus four x plus x square, हमको एक पैटर्न दिख रहा है। और प्लस वाला फाइव के साथ लगा दें तो फाइव प्लस फोर और बाकी ये कर लेंगे तो फाइव प्लस फोर नाइन होगा, नाइन का वर्ग करेंगे तो रूट <clears throat> three का स्क्वायर होगा, ये थ्री का स्क्वायर रूट नाइन माइनस और ये एक्स प्लस टू का होगा। अब कौन सा फार्मूला लगा, ये वाला फार्मूला आ गया a square minus x square और डी एक्स, तो ये फार्मूला हो गया sine inverse x by a का। तो अब यहाँ पे हम लगा देंगे तो ये हमको मिल जाए sine inverse x plus two upon और ये थ्री का स्क्वायर है तो three a plus c two, यानी आई टू भी मिल गया। अब I one और आई टू की वैल्यू हम इक्वेशन टू में पुट कर देते हैं तो minus one upon two plus I one plus I two और ये I equal to minus one upon two और I one की two root five minus four x minus x square minus c one upon two आ जाएगा और आई टू की वैल्यू आई है sine inverse x plus two upon three plus c two. अब ये टू से टू कैंसिल आउट हुआ हमारा, तो माइनस हमको मिल जाएगा under root five minus four x minus x square plus sine inverse x plus two upon three plus c. ये था introductionofexercise7.4। अब 7.4 का सॉल्यूशन नेक्स्ट वीडियो में देंगे। Thank you student. और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।